Hello friend, Mannu Maharani kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर मेथी की रेसिपी। ये बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी लगती है और जिसका टेस्ट एकदम डिफरेंट सा है। इसे आप विंटर में ज़रूर ट्राई करके देखिए और यकीन मानिए, एक बार आपने इसे बना लिया तो आप बार बार इसे बना के खाएँगे। अगर आपको मेरे मटर मेथी की सब्ज़ी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून ऑयल। तो ऑयल को थोड़ा गर्म होने देते हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे कुमीन सीड यानी कि जीरा। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया है। प्याज को हमें अच्छे से सौटे कर लेना है। तो प्याज जो है हमारा हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मिर्च और साथ ही साथ ऐड कर देंगे एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट। इसको भी हमें चलाते हुए भून लेना है। तो बस अब यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी टमाटर। तो मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिए हैं, आप चाहे तो एक ले सकते हैं। अगर आप दो टमाटर डालेंगे तो इससे सब्ज़ी में एक हल्का सा खट्टापन आता है जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो बस यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ मसाले। तो एक चम्मच मैं यहाँ पे डाली हूँ धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक चम्मच नमक। तो नमक ऐड करने से जो हमारे टमाटर हैं वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँगे। और यहाँ पे हम ऐड कर देंगे इसमें अब मटर। इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे आधा गिलास के करीब मैं पानी ऐड कर रही हूँ। एक बार अच्छे से चला लेंगे। इसके बाद हमें पाँच से सात मिनट के लिए लिड लगा के इसे कुक करने के लिए रखना है। तो चलिए चेक करते हैं। तो मटर भी हमारे अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो बस यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच दही। तो इस बात का ध्यान रखिए, दही जो है खट्टा ना हो ज़्यादा। और दही को अच्छे से हमें चलाते हुए रहना है, नहीं तो दही फट सकती है। तो इसमें दही ऐड करने से बहुत बढ़िया इसका टेस्ट आता है, आप दही ज़रूर ऐड करिएगा। अगर आप दही नहीं डालना चाहते तो उसकी जगह मलाई ऐड कर सकते हैं। तो थोड़ी देर इस तरीके से हम चलाते रहेंगे। तो बस अब मैं यहाँ पे ऐड कर दूँगी मेथी और मेथी को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी ही देर में जो मेथी है वो सॉफ्ट हो जाएगी। तो दही हम इसमें इसलिए ऐड करते हैं जो मेथी में थोड़ी बहुत कड़वाहट होती है, वो दही डालने से थोड़ी कम हो जाती है और जो टेस्ट है वो भी इन्हेंस हो जाता है। तो बस ऊपर से मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच गरम मसाला और इसे भी अच्छे से चला लेंगे। तो अब हम इसे पाँच मिनट के लिए और कुक करने के लिए रखना है और गैस का फ्लेम एकदम लो रहे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं तो चलिए चेक करते हैं। तो देखिए गाइस, इसका कितना बढ़िया एक कलर आया है और हमारे जो मटर मेथी है काफ़ी अच्छे से कुक हो चुकी है, देखिए।
तो बारी इसे अब सर्व करने की, तो चलिए ले चलते हैं सर्विंग की ओर। तो लीजिएगा इस हमारी इंस्टेंट बनने वाली मटर मेथी की सब्ज़ी तैयार है। आप इसे रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी खाइए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है क्योंकि जो इसका टेस्ट है बिल्कुल डिफरेंट है। कभी भी आपका अलग सा सब्ज़ी कुछ खाने का मन करे तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए। आई होप गाइज आपको मेरी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ। Till then bye bye, thank you for watching.